दोस्तों आ गए हैं स्वास्थ्य विभाग की नई अपडेट के साथ में, जहां पर छत्तीस सौ एक पदों पर पैरामेडिकल कर्मी की बहाली के साथ साथ ड्रेसर वालों के लिए जो है यहाँ पर अन अपडेट होने वाली है। साथ ही साथ जो भी हमारे पैरामेडिकल अभ्यर्थी भाई एवं बहनें जो बहाली को लेकर के इंतजार कर रहे हैं, तो उनके लिए स्पेशली जो है ये वीडियो होने वाला है। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहें और सारी चीज़ों को देखेंगे, तब जाकर के जो है सही तरीके से समझेंगे, तब आप कमेंट्स करेंगे। पूरा वीडियो को देखते नहीं हैं और कमेंट्स करते हैं, जिसकी वजह से जो है आप सही तरीके से सही चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे भी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुंचे। देखिए दोस्तों, पहली अपडेट को लेकर के, जिसको लेकर के मैंने कल भी जो है इस चीज़ को जिक्र किया था कि पैरामेडिकल के जो है छत्तीस सौ एक पदों पर जो है नियुक्ति होनी है, जिसको लेकर के आप लोग जो है पूरी पहले समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर पहले देखिए कि फार्मासिस्ट के लिए जो है पंद्रह सौ उनचालीस पोस्ट जो कि बीटीएससी के माध्यम से जारी किया जाना है, जो कि आप इसको पढ़ेंगे, आप पढ़े भी होंगे, जिसको मैं एक बार बता दूं आप सभी को कि फार्मासिस्ट के लिए पंद्रह सौ उनचालीस पोस्ट, जिसके लिए जो है चार पाँच अप्रैल से जो है इसका फॉर्म भी फिल होना जो है स्टार्ट हो जाएगा। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है आपको चार तारीख के या पाँच तारीख के जो है ऑफिशियल वेबसाइट बीटीएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर साफ तरीके से क्या कहा गया है, विधानसभा में स्वास्थ्य विभाग के प्रभारी मंत्री मंत्री कुमार सर्वजीत ने पैरामेडिकल के छत्तीस सौ एक पदों पर बहाली के लिए जो है सूची जो है आपको बीटीएससी को यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग को भेज दी है और वो वन बाय वन करके जो है सारी नोटिस को जो है जारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है आपको फार्मासिस्ट के लिए पंद्रह सौ उनचालीस पदों पर तो भर्ती देखने को मिल गई, जो कि आपको पाँच अप्रैल से जो है इसका फॉर्म फिल स्टार्ट हो जाएगा। बाकी जो ओटी असिस्टेंट के पद बचते हैं, जो कि एक हज़ार छियानवे पदों पर जो है बहाली की प्रक्रिया होनी है। साथ ही साथ एक्सरे टेक्नीशियन वालों को आठ सौ तीन पद और ईसीजी टेक्नीशियन वालों को एक सौ तिरसठ पद, जिसके लिए जो है ये पद रिक्त खाली पड़े हैं, जिसके लिए आयोग को भेजा गया है। आयोग यानी कि बीटीएससी को भेजा गया, बिहार तकनीकी सेवा आयोग को भेजा गया, जिसके माध्यम से आप सभी का बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। जिसमें फार्मासिस्ट वालों के लिए बहाली की प्रक्रिया जो है आपको स्वतः जो है अब स्टार्ट कर दी गई है, और ओटी असिस्टेंट वालों का, एक्सरे टेक्नीशियन वालों का और ईसीजी टेक्नीशियन, इस सब के लिए जो है थोड़ा सा समय लगेगा और विदिन कुछ दिनों में, कुछ दिनों नहीं एक दो मंथ लगेगा, उसके बाद जो है आप सभी को ये नोटिस जो है आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों ड्रेसर की बहाली को लेकर के जितने भी हमारे भाई बंधु एवं बहनें इंतजार करते रहते हैं और बराबर जो है कमेंट्स करते रहते हैं कि सर बताइए कि ड्रेसर की बहाली जो है कब तक आएगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको पता होगा कि कुछ लगभग जो है कुछ महीने पहले जो है जारी किया गया था कि फार्मासिस्ट के लिए पंद्रह सौ उनचालीस पदों पर बहाली की प्रक्रिया होनी है और ड्रेसर के लिए जो है सोलह सौ अड़तीस पदों पर बहाली की प्रक्रिया है, लेकिन इस पद को जो है यहाँ पर रद्द कर दिया गया था। मालूम होना चाहिए आपको कि इस पद सोलह सौ अड़तीस पदों को जो है रद्द कर दिया गया था। हालांकि फार्मासिस्ट के लिए पंद्रह सौ उनचालीस पदों के लिए तो अब तो जो है बीटीएससी जारी कर दी गई है सूचना, लेकिन ड्रेसर के लिए कब तक सूचना जारी करेगी? तो सबसे पहले मैं बता दूं कि सोलह सौ अड़तीस पदों पर जो है आप सभी की बहाली की प्रक्रिया नहीं होगी, ये आपका गुप्त जानकारी है। और ये ड्रेसर की बहाली की प्रक्रिया आपको जो है दो सौ पदों पर पहले जो नोटिस जारी किया जाएगा आपको सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जो नोटिस बीटीएससी को भेजा गया है वो 210 पदों पर जो है पहले चरण में जो है बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। उसके बाद स्वतः जो सीट बचते हैं उस पर जो है फिर ड्रेसर की बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। लेकिन इसके लिए अभी भी थोड़ा सा समय लग सकता है, जिसके लिए कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है कि ड्रेसर की बहाली की प्रक्रिया कब से शुरू होने वाली है। स्वतः जो है आपको इसमें भी लगभग जो है एक से डेढ़ दो महीने जो है देखने को मिल सकता है, क्योंकि जब तक स्वतः आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर बिहार में बहाली की प्रक्रिया थोड़ा सा डिले चलती है। हालांकि जो है लगातार जो है विधानसभा में विपक्ष जो है लगातार स्वास्थ्य विभाग के रिक्त पदों को लेकर के जो है आवाज़ उठाते रहते हैं, जिसको लेकर के अभी जो है ट्विटर की भी बहालियाँ होनी है, डेमोन्स्ट्रेटर की भी होनी है और साथ ही साथ प्राचार्य की, जो कि पैरामेडिकल कॉलेजों में जो भी रिक्त पड़े हुए पद हैं उन सभी पर जो है बहाली की प्रक्रिया होनी है, जो कि हमारे अरवल के महानंद विधायक जी हैं वो लगातार जो है इस पर आवाज़ उठा रहे हैं, जिसको लेकर के आपको फार्मासिस्ट पर तो देखने को मिला ही, साथ ही साथ अन्य जितने भी बीटीएससी के माध्यम से बहाली की प्रक्रिया पेंडिंग पड़े हुए हैं उन सभी को जो है वन बाई वन जो है यहाँ पर जारी किया जाएगा। तो स्वतः ड्रेसर भाइयों थोड़ा सा आप वेट कर लें, यहाँ पर जो है बहुत जल्द जो है आप सभी के बीच जो है 210 पदों पर जो है बहाली की प्रक्रिया जो देखने को मिलेगी, तो उसके लिए थोड़ा सा आप लोग इंतजार कर लें। फिर जैसे ही इसके लिए कोई नई अपडेट आती है ड्रेसर के रिगार्डिंग तो आप सभी के बीच जो है ज़रूर इस चैनल के माध्यम से अपडेट कर देंगे। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, क्योंकि प्रतिदिन की अपडेट जो है वहाँ पर भेज दी जाती है। और चलिए मिलते हैं फिर से नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।